खूब मज़ाक उड़ाया और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। पुजारी को पता नहीं चला कि क्या हुआ। वो हाथी को सहलाते हुए अपने घर लेकर चला गया। अगले दिन फिर पुजारी और हाथी तालाब से लौट कर आ रहे थे। पुजारी कुछ दूर रुककर लोगों से बात करने लगा। हाथी रोज की तरह दर्जी की दुकान पर रुक गया। आज हाथी ने अपने सूंड में कीचड़ भर लिए थे। दर्जी अपनी दुकान में बैठकर कपड़ों को सिलाई कर रहा था। जैसे ही हाथी ने दर्जी को देखा, वैसे ही हाथी ने उसकी पूरी दुकान पर कीचड़ फेंक दिया। उस कीचड़ में दर्जी तो भीगा ही, बल्कि उसकी दुकान के सिले हुए सारे कपड़े खराब हो गए। इस सबसे दर्जी समझ गया कि मैंने कल जो किया था, उसी का दंड हाथी ने मुझे आज दे दिया। दर्जी को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो हाथी के पास भाग कर गया। उसने हाथी से माफ़ी मांगने की कोशिश की। उसने कहा, हे गजराज, आपने बिल्कुल सही किया। मैंने जो कल किया था, उसका नतीजा यही होना चाहिए था। हाथी ने दर्जी की तरफ़ देखा और अपनी सूंड को हवा में लहराते हुए वहाँ से चला गया। दर्जी को मन ही मन बहुत बुरा लग रहा था। उसने अपने मज़ाक मस्ती के चक्कर में एक अच्छा दोस्त हाथी को खो दिया था। उस दिन से दर्जी ने ठान ली कि वो किसी को भी मज़ाक में भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। moral ऑफ़ द स्टोरी, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि किसी के साथ भी बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए, मज़ाक भी नहीं उड़ाना चाहिए, क्योंकि आगे जाकर खुद के साथ भी वही हो सकता है।